वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में राजा जनक ने अपने परिश्रम से जो स्थिति प्राप्त कर ली उसे हमने देखा। वशिष्ठ जी उस पर प्रभु रामचंद्र जी को यह बतला रहे हैं। वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, जैसे जनक ने आत्मा की प्रकृति का अनुसंधान किया वैसे तुम भी अनुसंधान करो। राजा जनक ने खुद के परिश्रम से, आत्मचिंतन से वह स्थिति प्राप्त कर ली थी। खुद के प्रयास से वो उस स्थिति तक जा पहुंचा था। वशिष्ठ महर्षि वही प्रभु रामचंद्र जी को सलाह दे रहे कि तुम्हें भी वैसे ही अनुसंधान करना चाहिए। इसमें न देवता सहभागी होते हैं, न अनुष्ठान, न धन और न संबंधी ही। इसमें कोई नहीं साथ आएगा। न कोई देवता के वरदान से तुम्हें वह प्राप्त होगा, न धन से प्राप्त होगा, न सगे संबंधी किसी काम में आएंगे। तुम्हें खुद को करना पड़ेगा। जो लोग संसार रूपी माया से भयभीत है उन्हें प्रयास द्वारा आत्मा का अनुसंधान करके आत्मज्ञान प्राप्त करना चाहिए। यह संसार में जो कुछ है वह माया है और वह भयभीत करने वाली ही है। जिसके भीतर यह विवेक उत्पन्न हो गया ना, उसने क्या करना चाहिए? उसने प्रयास से आत्मज्ञान प्राप्त करना चाहिए। राजा जनक को कैसे आत्मज्ञान प्राप्त हुआ यह वर्णन मैंने तुमसे किया। तुम्हें ऐसे लग रहा होगा यह उसकी झोली में ईश्वरीय कृपा की वजह से आ पड़ा है। तुम ऐसे सोच सकते हो ये सारा वर्णन सुन के कि कोई ईश्वरीय कृपा राजा जनक पे हो गई और उसके झोली में जैसे यह प्रसाद स्वरूप आ गिरा। जब मैं यह हूं या वह हूं कि सीमित बुद्ध मानसिकता समाप्त हो जाती है, तब सर्वव्यापी असीम चेतना का उदय होता है। अतः राम, तुम भी अपने मन से मिथ्या और काल्पनिक अहम की धारणा निकाल दो।
मिथ्या और काल्पनिक अहम की धारणा तुम अपने मन से निकाल दो, उसके वजह से ही सारा है गड़बड़। जब तुम्हारे हृदय से अहम का भाव निकल जाएगा तब निश्चित रूप से ही आत्मज्ञान का प्रकाश उदित होगा। अहम का भाव ऐसे हम कह सकते हैं कि एक बीच में बाधा बन के आता है। जैसे मैं इस कमरे में बैठा हूं, इसके बाहर सूरज की रोशनी है, लेकिन ये अहम का भाव दीवार की तरह है। वह रोशनी को, भीतर की रोशनी को या बाहर की रोशनी को हम देख नहीं पा रहे। जब अहम का भाव चला जाएगा ना, तो हम ऐसे कह सकते हैं कि जैसे कांच की तरह पारदर्शी हो जाएगा सब कुछ। इसलिए ये मिथ्या अहम का भाव निकालते ही आत्मज्ञान का उदय हो जाएगा, यह वशिष्ठ महामुनि कह रहे हैं। जो जानता है मैं नहीं हूं, न कोई और विद्यमान है और न सत्ता का अभाव ही है, ऐसे व्यक्ति की बुद्धि स्थिर हो जाती है। मैं नहीं हूं, यह समझ में आना, न और कोई विद्यमान है ये भी समझ में आना, और न सत्ता का अभाव है ये समझ में आना, तभी वह आत्मज्ञान की उत्पत्ति होती है। हे राम, यहाँ संग्रह की लालसा और अवांछित में बचे रहने की चिंता के अतिरिक्त और कोई बंधन नहीं, जिनमें संग्रहण और परित्याग की वृत्तियां नष्ट हो जाती है, उनमें किसी वस्तु को प्राप्त करना या उसका परित्याग करने की इच्छा फिर नहीं होती। संग्रह करना या परित्याग करना, मैं कुछ चीजों को इकट्ठा करना चाहता हूं या मैं कुछ चीजों से पीछा छुड़ाना चाहता हूं, ये दो भाव सबसे ज्यादा बंधन में डालने वाले हैं। पूरे जीवन में हम किस चीज में उलझे हैं, आपको क्या लगता है? आपको नहीं लगता यहां पे जो वशिष्ठ जी कह रहे उन्होंने दो ही शब्दों में सारा जीवन किसमें उलझा हुआ है वो बता दिया। या तो संग्रह करने के, कुछ तो भी हासिल करने के, पास रखने के पीछे भाग रहे, संग्रह के पीछे भाग रहे, या कुछ चीजें नहीं चाहिए, इससे छुटकारा हो जाए, इससे छुटकारा हो जाए, इसमें उलझे हुए हैं।
इस दोनों धारणाओं के, इन दोनों भावों से ऊपर उठना पड़ेगा। ना कुछ संग्रह करना है ना परित्याग। जब इन वृत्तियों का नाश होता है तभी मन पूर्ण समभाव की स्थिति को प्राप्त होता है। इसके बाद ही समभाव की स्थिति आने वाली है। जब तक कोई सोचता है यह वास्तविकता है और यह अवास्तविकता है, तब तक उसके मन को शांति और समभाव अनुभव में नहीं होता, नहीं आता। यह वास्तविक है, यह अवास्तविक है, ये भी धारणा है और उसके वजह से भी समभाव नहीं प्राप्त होता, क्योंकि मन या तो वास्तविकता में उलझ जाता है या अवास्तविकता में उलझ जाता है, हर चीज को एक दृष्टि से नहीं देख पाता। तो इससे भी ऊपर उठो तभी समभाव प्राप्त होगा। समभाव, पवित्रता और वैराग्य कैसे उत्पन्न होते हैं? जब तक अच्छे बुरे, लाभ और हानि संबंधी विचार मन में उत्पन्न होंगे। लाभ, कुछ लाभ मिला, हानि हुई, ये सारे विचारों में अगर मन अगर उलझा हुआ है तो कहाँ से वैराग्य उत्पन्न होगा, कहाँ से सत्य अनुभव में आएगा? तो पहले ये जो सांसारिक चीजों से जुड़े हुए भाव जो मन में उथल-पुथल कर रहे हैं, उनसे त्याग करना पड़ेगा, उनसे पीछा छुड़ाना पड़ेगा। जब सब जगह ब्रह्म ही है तब कैसे कहा जा सकता है कि वह सही है या गलत है? मुझे लगता है हमारे इन शास्त्रों में और इन पुराणों में ही ये बात है, और कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा कि सही और गलत भी ब्रह्म है। बाकी के काफी जगह पे ये धारणा देखने को मिलती है, ये ईश्वर है और ये शैतान है। तो यहाँ पे तो वो भी नहीं, अगर सब जगह ब्रह्म ही व्याप्त है तो फिर वो ब्रह्म ही है। फिर सत्य और असत्य, सही और गलत, ये सिर्फ कल्पनाएं या धारणाएं हैं कह रहे हैं। अनिच्छा, अभय, स्थिरता, समभाव, ज्ञान, निर्मोह, अकर्म, अच्छाई, अविकृति, साहस, धैर्य, मैत्री, बुद्धिमत्ता, संतोष और मधुर भाषण, ये सभी गुण उस व्यक्ति के लिए सहज और स्वाभाविक है जिसमें संग्रह और परित्याग करने की वृत्तियां ही नहीं है।
तो जब संग्रह और परित्याग करने की वृत्ति से ऊपर उठ गए तो सारे सद्गुण अपने आप प्रस्फुरित हो जाएंगे उस व्यक्ति में। ये सारे गुण उस व्यक्ति का आश्रय लेंगे, ये कह रहे हैं, खुद ब खुद आ जाएंगे। मन को नीचे की ओर प्रवृत्त होने से वैसे ही रोकना चाहिए जैसे जल को बांध बनाकर नीचे की ओर जाने से रोका जाता है। मन को मन से ही काट दो। वाह, मन को मन से ही काट दो। मन ही अनुभव कर रहा है कि सब कुछ मिथ्या है, तो मन से ही मन की धारणाओं को, मन से ही मन को काटना पड़ेगा। तो क्या कह रहे? अपने मन से ही मन को काट दो। पवित्रता की स्थिति प्राप्त होने पर उसमें स्थित रहना चाहिए, समभाव में स्थित होना चाहिए। स्थितियां चाहे जो भी कुछ हो, आचरण करना चाहिए। समभाव की स्थिति में स्थित हो जाओ। ठीक है, परिस्थितियां कभी ऊपर नीचे यहां वहां हो सकती है, ठीक है, परिस्थितियां है वो, उसमें अपने आप को इतना बंधा हुआ मत समझो। स्थित खुद में हो जाओ तो यह परिस्थितियां आपको परेशान नहीं कर पाएगी। समभाव में स्थित रहो, वही जीवन का अंतिम उद्देश्य रखो। संकल्पहीन जीवन जीना चाहिए, कोई संकल्प भी नहीं है। इतना एक लय हो गए उस ब्रह्म के साथ, कोई संकल्प भी नहीं है, जो हो रहा है उसके साथ। परमात्मा की प्रकृति भी ऐसी ही होती है। वाह, परमात्मा की प्रकृति भी संकल्प रहित होती है, कोई संकल्प नहीं है उसके प्रकृति में। तो वैसे हो जाओगे, परमात्मा के साथ लय हो जाओगे। सभी कर्मों का वह कर्ता भी है और अकर्ता भी। आज के इस एपिसोड में महर्षि वशिष्ठ जी ने बहुत सुंदर उपदेश दिया है प्रभु रामचंद्र जी को। बार-बार इसको देखना, इसको सुनना और देखना कि इस समभाव में हम कैसे रह पाएंगे, क्या करने से सब कुछ एक जैसे लगने लगेगा। हाँ, हम ऐसे क्या करेंगे कि संकल्पहीन जीवन हो जाए। संकल्पहीन जीवन होते ही क्या बताया, परमात्मा की प्रकृति भी ऐसी है। इसका मतलब हम परमात्मा स्वरूप हो जाएंगे। मन में उठने वाली सारी उथल-पुथल समुंदर की लहरें जैसे शांत हो गई, तुम समुंदर ही हो जाओगे।
इस विचार पर थोड़ा सा मंथन करें, फिर देखते हैं अगले एपिसोड में वशिष्ठ महर्षि और क्या बताते हैं। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।